नमस्कार आप देख रहे हैं पाइनर हर्याना और मैं हूँ आपके साथ ओनिका महेश्वरी को प्यार का प्रतीक माना जाता है गुलाब की अलग-अलग रंगों के साथ भावनाओं को प्रदर्श्रित करने के माएने बदल जाते हैं और आज हम आपको बताएंगे गुलाब के हर रंग का मतलब ताकि आपको पता चल सके कौन से रंग का गुलाब आपके लिए है perfect gift लोग अपने दोस्तों, शिक्षक को, वरिष्टों को भी फूल देकर सने और आदर का भाव जताते हैं सफेद शांती का, पीला और गुलाबी दोस्ती का और लाल गुलाब प्यार का प्रतीक माना जाता है यही वज़ा है कि लाल रंग के गुलाब के कीमत Valentine week में सबसे ज्यादा होती है लाल रंग का गुलाब सच्चे प्यार को प्रदर्शित करता है रोस्डे पर सबसे ज्यादा लाल गुलाब की ही विक्री होती है इस दिन अपने प्यार का इजहार किया जाता है इसके अलावा लाल गुलाब इज़त, पैशन और उत्सा को भी दर्शाता है वही गुलाबी रंग का गुलाब खुबसूरती और इलिगेंस का फ्रतीक माना जाता है हलकी गुलाबी रंग के गुलाब का अर्थ सहानुभूती व्यक्त करना और गहरे गुलाबी रंग के गुलाब को क्रतगता से जोड़ कर देखा जाता है वहीं लेविंजर रोज की बात करें तो इस रंग की गुलाब को जादू या मो से जोड़ा जाता है यदि किसी को पहली नजर में किसी से प्यार हो जाता है तो वो इन गुलाबों को उस शक्स को गिफ्ट कर देता है वहीं सफेद गुलाब को सरलता और शुद्धता से किसी को सफेब गुलाप देने का अर्थ उसके प्रती प्यार और इज़त दिखाना होता है वहीं गुलाब की कली जवा महुआ बत्या सिरलता का प्रतिक माना जाता है पूरी तरह से खिला गुलाब आपके विक्सित प्रेम का सबूत है इसके अलावा एक पूरी तरह खिले गुलाब के साथ दो गुलाब की कली आपके गुप्त फ्यार को दर्शाता है राश्ट्रे समाचार पत्र पाइनेर हर्याना पढ़ने के लिए डाउनलोड करें हमारी वेबसाइट पर प्रकाशत ई-पेपर दिन भर की तमाम छूटी बड़ी खबरे देखने के लिए सबस्क्राइब करें हमारी यूट्यूब चानल को वीडियो को लाइक, शेर और कॉमेंट करना ना भूले